Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों डेली प्रैक्टिस क्विज में हम देखने वाले हैं top 10 GK question जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं सभी SSC और रेलवे के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप किसी दूसरे एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो तब भी आप इस सीरीज़ को फॉलो कर सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन होने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना भूलिएगा मत। और देखिए दोस्तों थर्टीन अक्टूबर से आ, सफलता बैच स्टार्ट हो चुका है जिसमें आपको सभी एजुकेटर की क्लासेस मिल जाएगी। इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है ना। <clears throat> कोड अप्लाई करिएगा study ten. SSC bank railway UPSC या चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं अनअकैडमी से, आपको रेफरल कोड अप्लाई करना है S T U D Y one zero without any space, ठीक है ना। और आप इसमें यह भी देख सकते हैं कि आपको कितने मंथ में सबसे बेस्ट सब्सक्रिप्शन पड़ रहा है। और देखिए कॉम्बैट होता है संडे टू संडे, जिसमें आपको 40 क्वेश्चन दिए जाते हैं, 50 मिनट में आपको कंप्लीट करने होते हैं और इसमें आपकी रैंकिंग के हिसाब से आपको स्कॉलरशिप दी जाती है। ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप इसमें एनरोल कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और उस लिंक पे क्लिक करके आपको अप, कोड अप्लाई करना है study ten S T U D Y one zero, ये कोड अप्लाई करना है और एनरोल हो जाएगा आपका। और देखिए SSC कैटेगरी में दो स्पेशल क्लासेस चल रही है मेरी, एक तो ढाई बजे और एक रात को ग्यारह बजे। दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों और दोनों ही क्लासेस फॉलो करना आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। तो फॉलो करिए क्लासेस को। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस सीरीज को।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर मौसम का परिवर्तन निम्नलिखित में किसके कारण होता है? ये बताइए। पृथ्वी पर मौसम का परिवर्तन होता है, ठीक है, कभी गर्मी होती है कभी सर्दी होती है, ये किसके कारण होता है दोस्तों? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखिए पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, ठीक है, इसका यही रीजन है, the earth revolving around the sun, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है भाई। क्वेश्चन आता है आपका दूसरा कि निम्नलिखित में से क्या इटली की मुद्रा है? इटली की मुद्रा क्या है? <clears throat> इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है यूरो। तो इटली की मुद्रा यूरो है, ये आपको याद रखना है। अब ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है। मोस्टली क्वेश्चन जितने भी मैं पूछ रहा हूँ ये सभी या तो SSC में, chsl, cgl या फिर कहीं ना कहीं ntpc रेलवे में कोई ना कोई क्वेश्चन आया हुआ है। सार्क का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? <clears throat> सॉरी, देखिए सार्क का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा काठमांडू, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, ठीक है।
और सार्क की फुल फॉर्म आप सभी लोगों को पता ही होगी, South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। और बाकी अगर मैं यहाँ पे बात करूँ दोस्तों, इसमें सेवन, अम, मेंबर कंट्रीज़ है, कौन-कौन सी है एक बार मैं बता देता हूँ। सार्क की जो मेंबर कंट्रीज़ है इसमें अफगानिस्तान आता है, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका, ठीक है। ये मेंबर्स कंट्री है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, तो इसका राइट आंसर हो गया काठमांडू। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन कहता है आपका कि भारतीय रेलवे का निम्नलिखित में से कौन सा संयंत्र या संस्थान कपूरथला में स्थित है? बताइए दोस्तों, कपूरथला में इनमें से कौन सा, अ, जो इंस्टीट्यूट है वो लोकेटेड है? बिल्कुल रो, रेल कोच फैक्ट्री का दोस्तों, ठीक है, रेल कोच फैक्ट्री का इंस्टीट्यूट आपका कपूरथला में स्थित है। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ चुका है। <clears throat> क्वेश्चन है, सितारा देवी निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली का एक भोज है? <clears throat> या हिस्सा बोल सकते हैं यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर होगा, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कथक का, ठीक है। तो B is the right answer. चलिए क्वेश्चन है दोस्तों, बिलियन शब्द निम्नलिखित में से किसकी अभिव्यक्ति है? <clears throat> देखिए एक बिलियन जो होता है दोस्तों वो बराबर होता है सौ करोड़ के। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है, आप इसको याद रख सकते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन है, नौ डिग्री चैनल अलग करता है, किसको अलग करता है? नाइन डिग्री चैनल सेपरेट्स। तो देखिए नाइन डिग्री चैनल सेपरेट करता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा इनमें से तो कोई नहीं है, ठीक है। नौ डिग्री चैनल मुख्य लक्षद्वीप से नि-, आ, मिनी कोई द्वीप को अलग करता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। नाइन डिग्री चैनल की बात की है। एट डिग्री चैनल, अ, मिनी कोई और, अ, मालदीव को अलग करता है। और टेन डिग्री जो चैनल है दोस्तों वो अंडमान द्वीप को निकोबार द्वीप से अलग करता है, ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप को बंगाल की खाड़ी में, आ, को बंगाल की खाड़ी में एक दूसरे को अलग करता है, ये भी आप याद रखिएगा। क्वेश्चन है, लिखित अभिलेखों का अध्ययन और उनकी प्रामाणिकता के रूप में जाना जाता है।
तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्रोनोलॉजी यानी कि कालक्रम। तो राइट आंसर ऑप्शन सी होने वाला है। क्वेश्चन आता है, दो गंतव्य गुवाहाटी और इम्फाल द्वारा जुड़े हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दोस्तों ओनली एयरवेज एंड रोडवेज। तो राइट आंसर ऑप्शन सी होगा भाई। क्वेश्चन है, दूध के घनत्व को निम्नलिखित में से किसके द्वारा मापा जा सकता है? दूध की डेंसिटी को, the density of milk can be measure by which of the following. तो ये लैक्टोमीटर के द्वारा मापा जाता है दोस्तों, लैक्टोमीटर यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट।
दोस्तों सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। और किसी को भी Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो ये कोड आप यूज कर सकते हैं, study ten without any space. चलिए भाई मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, bye bye, take care everyone.